Hey guys welcome back to the channel. तो यार आखिरकार जिस ट्रेलर का मुझे वेट था बहुत पहले से, जब से tekken 8 का पहला ट्रेलर आया था, इस ट्रेलर का मैं वेट कर रहा था और आखिरकार यार अब जाके इन्होंने ट्रेलर रिलीज़ किया। मुझे समझ में नहीं आ रहा भाई अब जाके क्यों ये ट्रेलर रिलीज़ किया है। एक महीना बाकी है tekken 8 का और अब जाके तुम उसका ऑफिशियल स्टोरी ट्रेलर रिलीज़ कर रहे हो। इसका इंतजार मैं शुरू से कर रहा था और एट लास्ट भाई एटलीस्ट आया तो कम से कम। और भाई मैं इसके लिए काफ़ी एक्साइटेड हूँ यार स्टोरी के बारे में जानने के लिए। I am really excited guys, मैं बता नहीं सकता आपको। इस ट्रेलर के लिए तो मैं सच बता रहा हूँ बहुत टाइम से वेट कर रहा था। Let's see यार, देखते हैं स्टोरी के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलने वाला है।
ジン。
भाई रुको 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 रुको, I am sorry. तो यार अब मैं बिल्कुल भी इसको रोकने नहीं वाला, पहले मैं पूरा ट्रेलर एक बार ही में एंजॉय करूँगा।
ジン。
Mother, power hostesses ओ भाई life power save yourself and Kazuya.
風間の力は命を育み、そ の力であなた自身と和 也さんを救って。
भाई ग्राफिक्स कितने बढ़िया लग रहे हैं यार। वाह, मैं सबटाइटल्स भी नहीं पे भी ध्यान नहीं दूंगा।
俺 は 命に 代え ても 大事な 人 たちを 守りたい。
I want to protect those important to me even if cost me my life.
全世界の 人類 に告げろ。
I speak now to all of humanity.
俺が支配する 世 界で生 きる資格 があるのは力を示せる者 だけだ。
Only those who show the depths of the their mental have any place in the new world I shall rule.
世 界を闘争で 満たせ。
Unleash the dogs of war. ये लाइन तो अपने स्टोरी वाले प्रीवियस वाले ट्रेलर में भी देखी थी।
Nous sommes les seuls à pouvoir contrôler l'équilibre des puissances de ce monde.
Only we can control the world's power.
ジンさんはみんなの希望だすけ。
Oh Lars, you
デビルの力を見せてみろ。
I
デビルなれないだと。
I can turn into a devil. क्या? What?
We are in danger of annihilation.
We are in danger of annihilation.
Jin Kazama has lost his light, and Kazuya Mishima's grows ever stronger.
Jin Kazama lost his light.
くだ らぬ世 界のルールを 俺 が書き 換えてやる。
भाई ये क्या? ओ, ओ, क्या ये ट्रू डेविल है?
¡Arriba!
Bist du jetzt auf der Seite der G Corporation?
Será una excelente publicidad para mi café. Hasta luego.
इस भाई सारे कैरेक्टर इन्वॉल्व है, यही तो चाहिए था मुझे tekken 8 की स्टोरी से।
デビ ル の力必 ず取り戻す。そして次こそ差し違えてでも奴を殺す。
हाँ, I'll get my power back. I kill that bastard.
必ずジンを守り抜く。
Will protect Jin. Paul Law था क्या वो? स्टीव।
悪あがきを力の差を知れ。
भाई ये इसकी कौन सी फॉर्म है भाई?
ジ ン、諦めないで。
बहुत खतरनाक लग रहा है यार। Jin don't give up.
Believe in yourself.
今度こそ
I am going to
全てを終わらせる。
भाई यहाँ पे कितने तगड़े लग रहे हैं। सीजीआई है क्या ये? कैरेक्टर मॉडल्स है। काफ़ी कुछ था यार, अब इसको देखना पड़ेगा फिर से। तो यार यहाँ पर ये जिन पता नहीं अपने सबकॉन्शियस माइंड में के अंदर है क्या है।
ジン。
मदर
風間の
Kazama's power fosters life and cleanse evil.
力は命
ये पता नहीं कौन सी वर्ल्ड में यार, यहाँ पर गार्डन में, बट जो भी है काफ़ी बढ़िया लग रहा है यहाँ पर भी।
を 育む
Use that power to save yourself and Kazuya. तो इसकी माँ इसको कह रही है यार तुम Kazuya को भी बचाओ और खुद को भी, क्योंकि Kazuya को भी तो डेविल ने एक तरीके से उसके माइंड पे असर डाल दिया है। Kazuya एक बुरा नहीं हुआ करता था एक टाइम पे इतना।
そ の力であ
भाई ये इंटरेक्शन काफ़ी बढ़िया लग रहा है यार, बैकग्राउंड और कैरेक्टर के डिटेल्स, मतलब ग्राफिक्स काफ़ी अच्छा लग रही है।
なた自身と
Use that power to save yourself and Kazuya.
和也さんを救ってあげ。
भाई Kazuya को देखा यहाँ पे यार, बैड एस एकदम। ओगर भाई साहब, ओगर, ये मेरे हिसाब से फ्लैशबैक सीन है, ये फ्लैशबैक सीन है पक्का। देयर इज़ नो वे कि tekken 8 में ओगर होने वाला है। ये यहाँ पर जून कज़ामा थी क्या? और ये यहाँ पे गिरी हुई है, यहाँ पर ये ऐसे लेटी क्यों है? हो सकता है लड़ाई में किसी ने डिफीट किया इसको, या फिर ये फ्लैशबैक सीन हो सकता है यहाँ पर, क्योंकि ऑगर भी है। हम्म। और ये डेविल जिन भाई जिन की तरफ हाथ बढ़ाते हुए, और मेरे हिसाब से यहाँ पर हार चुका है वो Kazuya से।
俺は
I want to protect those important to me
命に変えても大事
even if it cost me my life.
な人たちを
और यार कैरेक्टर्स का एक्सप्रेशन काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं, मतलब टेकन 7 के एकदम ब्लैंक थे, एकदम फ्लैट, कुछ एक्सप्रेशन जाते ही नहीं थे। यहाँ पर देखो जिन गुस्से में तो लग रहा है एकदम गुस्से में, और काफ़ी अच्छे लग रहे हैं उसके फेशियल फीचर्स, और एक तरीके से मतलब फेशियल एक्सप्रेशंस कह सकते हो, काफ़ी सही लग रहे हैं
守り
भाई। अब मतलब इस ये ट्रेलर देख के पता चल गया साफ कि टेकन 7 का बजट कहाँ गया है। एवरीथिंग अबाउट tekken 8, चाहे उसके रेज आर्ट हो, ग्राफिक्स हो, गेम प्ले, स्टोरी, जो भी है भाई, सब झलक रहा है कि टेकन 7 की सक्सेस साफ झलक रही है tekken 8 में। भाई अभी मैंने इतना ही ट्रेलर देखा है, अभी ये कितना 23 सेकंड हुए, उतने में मज़ा आ गया, सच बता रहा हूँ।
たい。
Even it cost me my life. ये बिल्डिंग टूटते हुए यहाँ पर लोग भाग रहे हैं।
全 世 界
I speak now to all of humanity. लगता है भाई Kazuya हो चुका है पूरा पागल, अब उसको वर्ल्ड पे राज करना है और वो खुल्लम खुल्ला चैलेंज कर रहा है पूरी दुनिया को।
の人 類に告げる。
यहाँ पे लोग भाग रहे हैं Kazuya से, और भाई ये पता नहीं क्या पावर अटैक मारा है इसने, पूरी सिटी डिस्ट्रॉय करेगा। Only those who know the depth of their metal.
俺が支配する世界
वाह यार ये देखो आप पॉल को देखो भाई, लास्ट टाइम पे ऐसे पॉल को तुमने कब देखा था बाइक राइड करते हुए, या फिर पॉल का कोई सीजीआई तुमने कब देखा था लास्ट टाइम पे इस टाइप का? टेकन टैग 2, क्योंकि यार टेकन 7 में जो एंडिंग्स थी एकदम बकवास थी वो। टेकन 7 क्या था वो भाई, फाइट करते हैं कैरेक्टर्स एक दूसरे से। वो टेकन 7 की एंडिंग्स क्या थी, एक स्टेज में दो फाइटर्स की फाइट फिक्स हुई टूर्नामेंट में और दोनों ने फाइट की, पता नहीं कौन जीता कौन हारा, लेकिन उसके बाद का जो नॉन कैनन टाइप की स्टोरी है, स्टोरी भी नहीं है वो, बस एक कैरेक्टर हरा दिया, उसके बाद क्या हुआ वो दिखाया गया। एक तो कैरेक्टर्स की अच्छे है बस, जैसे कि लिंगशाई हो गई और उसका काफ़ी अच्छा है, जिन और मिगेल का, मिगेल की एंडिंग थी वो सॉरी, और स्टीव की एंडिंग भी काफ़ी थोड़ा बहुत स्टोरी है उसमें, लेकिन बाकी सारी बकवास थी भाई। और ऊपर से वो टेकन 7 के कैरेक्टर मॉडल कितने बेकार लगते थे और कुछ मज़ा भी नहीं आता था वो एंडिंग्स देखते हुए, एंडिंग्स थी भी नहीं वो कैरेक्टर एपिसोड से। बट भाई ये देखो पॉल एक बाइक राइड करते हुए, ये मतलब कितने टाइम बाद हम देख रहे हैं पॉल को एक सीजीआई में कुछ करते हुए, मतलब काफ़ी रिफ्रेशिंग है यार ये देखना, क्योंकि लास्ट टाइम मुझे याद है आ, मैंने कुछ प्रॉपर सीजीआई देखा हो टेकन का, तो वो था Tekken tag tournament 2। Tekken tag tournament 2 की एंडिंग्स बढ़िया थी, उसमें थोड़ा बहुत कुछ तो था करते हुए, कैरेक्टर कुछ तो करते थे एटलीस्ट, वो ऐसा तो नहीं था कि दो लोग कैरेक्टर्स की फाइट हुई और उसके बाद का क्या हुआ, मतलब थोड़ी बहुत जैसे यार उसका देखो पांडा और पॉल का, पांड पॉल ने पांडा को हराया, क्राउड ने उसके ऊपर पता नहीं क्या क्या फेंका, तलवार वगैरह फेंक दी, बाल बाल बचा पॉल और वहाँ से भाग गया। ये कौन सी एंडिंग है भाई, ये क्या है, ये कुछ नहीं है। इवन बस ये एक सेकंड की ये जो यहाँ पर देख रहा हूँ तुम पॉल राइड करते हुए, ये पूरी उस टेकन 7 के आधी आधी एंडिंग से, एंडिंग्स क्यों कह रहा हूँ मैं बार बार, आधे कैरेक्टर एपिसोड से बढ़िया है भाई, सच बता रहा हूँ। और ये देखो स्टीव,
生きる資格
इस बार लगता है यार सारे कैरेक्टर्स इन्वॉल्व रहेंगे स्टोरी में, और यार ये काफ़ी बढ़िया है। मैंने एक वीडियो बनाई थी एट थिंग्स, एट थिंग्स ही बनाई थी, हाँ, eight things I want in Tekken 8, शायद आप लोगों ने देखी नहीं हो वो, अगर आपने देखी नहीं तो यार देख लेना है एक बार उस वीडियो को, उसमें मैंने बता रखा है क्या क्या चीज़ें मुझे चाहिए टेकन 8 में, क्या चीज़ें मैं एक्सपेक्ट करता हूँ टेकन 8 से, what I would like to see in Tekken 8। तो यार उनमें से एक ये था कि यार एक इन डेप्थ स्टोरी और उसमें सारे कैरेक्टर्स इन्वॉल्व हो, जैसे मॉर्टल कॉम्बैट में रहते हैं। और अब लग रहा है यार साफ साफ देख के कि होने वाला भाई, मज़ा आ गया देख के ना। Steve, Paul, Law, Feng, Leroy Smith सब इन्वॉल्व है भाई स्टोरी में, मज़ा आ गया देख के। Only those who show the depth, चलो ये तो पढ़ लिया था।
があるのは力を。
सॉरी,
する世界で 生きる資格が
तो ये स्टीव, ये नई कैरेक्टर रीना,
あるのは
और रीना भी यार टोटली बैड एस कैरेक्टर है, बिल्कुल अलग वाइब देती है बाकी फीमेल से।
力を
और ये यार ये Kazuya है, ये यहाँ पर खड़ा हो रखा है कैलिसियम जो स्टेज है उसमें, और शायद यहीं पे टूर्नामेंट्स वगैरह करवा रहा है।
示せ る
और यहाँ पे खड़ा हो रखा है और ये कोई शायद नीचे लड़ रहा होगा, उसको देख रहा होगा
も のだけだ。世
maybe. Unleash the dogs of war.
界を闘争で満たせ。
और ये जिन इसको देख रहा है यहाँ से, शायद जिन टूर्नामेंट में कंप्लीट करना है।
Nous sommes les
Only we can control the world's power balance. तो ये विक्टर नया सीक्रेट एजेंट।
seuls à pouvoir contrôler l'équilibre des puissances.
ओ भाई एक मिनट,
Nous sommes les seuls à pouvoir contrôler l'équilibre
ये लार्स यहाँ पर अपने टेकन फोर्स मेंबर्स के साथ, टेकन फोर्स rebel members के साथ,
des puissances de ce monde.
और ये अटैक करने के लिए कह रहा है किसी पे। सो इसने अटैक किया, तो टेकन फोर्स काउंटर मेंबर्स है, मतलब टेकन फोर्स से जिन्होंने रिबेल कर ली थी उनके साथ। इस बार भाई कॉस्ट्यूम अलग है, इनकी पर्पल कलर की है, तो भाई समझ में आ जाएगा कौन क्या है। टेकन सिक्स में तो पता ही नहीं चलता था। तो ये जैक सैन पर अटैक किया, कस ये लार्स ने,
ジ
you Jin are the hope of mankind. भाई ये, और ये पीछे देखो आप कैलिसियम वाला ही ये स्टेज है, यहाँ पर देख सकते हो आप पीछे जिनके साथ है लार्स, ली चावलान, और इधर हौरैंग भी है।
ンさんはみん
और ये अलीसा कह रही है इसको। <laughs> तो अलीसा मुझे, जैसे कि मैंने एक वीडियो में बनाई थी आज से एक दो साल पहले, जिसमें बता रहा था कि ten characters who are going to play important part in Tekken eight story, उसमें मैंने एलिसा को भी ऐड किया था। तो ऑब्वियस है टेकन सेवन में एलिसा जिनका साथ दे रही होती है, एट द एंड यही लगता है कि वो साथ देने वाली है टेकन एट में, और इस बार भी है जिनके साथ ही।
な の 希望 だしけ。
ये तो नो ब्रेनर था।
デビル
Come on show me that devil power of yours. तो इसको ये डेविल पावर्स। और भाई इसके बाद जो सबसे शॉकिंग चीज़ थी इस ट्रेलर में, लार्स कहता है जिनको अपनी डेविल पावर दिखाओ।
の 力を見せ て み
जिन यहाँ पर कोशिश करता है, लेकिन boom, I can turn into a devil. भाई साहब ये क्या हो गया, ये कैसे हो गया, ये मुझे समझ, एक मिनट, कहीं Kazuya का जो मेन मकसद था वो तो पूरा नहीं हो गया। टेकन फोर से Kazuya जिनके पीछे क्यों था, उसको अपना हाफ डेविल चाहिए था जो उसके शरीर से निकल के जब वो डैमेज हो गया था वॉल्केनो में, जब Heihachi ने फेंका था उसको, जिनके अंदर चला गया था जब वो वोम में था अपने माँ के, शायद उसको वापस कंज्यूम कर लिया है।
Kazuya ने। This can be भाई, ऐसा हो सकता है। और अब जिन Kazuya को कैसे हराएगा बिना डेविल पावर के? भाई ये देखने वाली हो गई, अगर ऐसा किया उन्होंने तो एकदम डिफरेंट अप्रोच होगी ये। सो यहाँ पांडा, लिंगशायु, ज़फीना और क्लॉडियो भाग भाग रहे हैं किसी से।
We are in
और ये जो ट्रक वगैरह आ रहे थे साथ में, जो बैटल व्हीकल्स हैं जो भी हैं, ये भी इनके साथ चल रही हैं।
danger
We are in danger of annihilation.
of annihilation.
भाई अच्छा ये हाँ ये इन्हीं के साथ है मेरे हिसाब से, टेकन rebel फोर्स हैं, टेकन फोर्स rebel वाले जिन्होंने टेकन फोर्स के खिलाफ rebel किया था, lars वाले जो अच्छे लोग हैं, ये अच्छे लोग हैं मतलब इन शॉर्ट, तो मेरे हिसाब से ये उन्हीं के साथ है, लिंग शायु, पांडा और ज़फ़ीना क्लाडियो, क्योंकि ये लोग अच्छे लोग हैं जैसे कि हमें पता है, ये रोकना चाहते हैं डिस्ट्रक्शन को, एनहाइलेशन को। और ये भाई विक्टर, ये अपने सोल्जर्स के साथ है, इसने अलग सोल्जर कर रखे हैं अपने। ये भी मेरे हिसाब से अच्छों का साथ ही देगा, विक्टर भी मेंटेन करना चाहेगा पीस। और भाई ये कहाँ पर है
Kazama has lost his light. Danger of annihilation.
जिन? फिर से अपने सबकॉन्शियस माइंड में, ये माइंड के अंदर है अपने, ये दो दो जिन क्यों दिख रहे हैं हमें यहाँ पर?
Jin Kazama
हो सकता है एक इविल साइड हो जिनकी, एक गुड साइड हो, I don't know, देखते हैं यार, वो तो स्टोरी में ही पता चलेगा। बट
has lost his light.
ये देखो, ये आप देख सकते हो चेन से बंधा हुआ है जिन, ये जो कि सिंबलाइज करती है कि वो डेविल उसको होल्ड करके रखा हुआ है डेविल ने, वो वो डेविल से छूटना चाहता है। कि tekken 8 का पूरा स्टोरी इसी पे आधारित है भाई कि Tekken Jin breaking away from the devil curse, और लेकिन यहाँ पर वो डेविल कर्स से बंधा हुआ है अभी भी।
And Kazuya
एंड Kazuya Mishima, एक minute,
annihilation. Jin Kazama has lost
Jin Kazama has lost his light,
his light, and
इसका मतलब क्या हो सकता है? Jin Kazama has lost its light, his light can be anything. क्या उसने डेविल पावर खो दी है? बट डेविल पावर को लाइट कैसे कह सकते हैं? या फिर उसने अपनी माँ को खो दिया है, क्योंकि वही थी उसके पास पास एक लाइट, क्योंकि डेविल पावर तो डार्क साइड होगी ना। ये देखो आप यहाँ पर होरेंग, ली चाओलान, क्लाउडियो सबसे आगे खड़ा है, विक्टर, रीना, रीना का मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है, और एलिसा, ये सब मेरे हिसाब से जिनके साथ देने वाले हैं।
Kazuya
और ये वही, ये कौन कौन सी जगह पर, ये कैलिसियम वाला स्टेज लग रहा है थोड़ा बहुत, बट हाँ वही है।
Mishima's grows ever
और ये ऊपर and Kazuya Mishima grows even stronger, ऊपर ये शायद Kazuya है और वो अपनी, और ये लिली भी है इनके साथ भाई, क्या। और जिन कज़ामा खड़ा है इधर साइड में, मज़ा आ गया भाई, कितने कैरेक्टर्स एक साथ देखने को मिल रहे हैं। लास्ट टाइम पे कब दिखे थे इतने कैरेक्टर? टेकन 6 सिनेरियो कैंपेन में थोड़ा बहुत था जब लिली जिन का साथ देती है, लिंगशायु वगैरह का भी थोड़ा रेफरेंस होता है उसमें, वांग जिनरे भी होता है, रेवन भी होता है लास्ट में। टेकन सिक्स लास्ट टाइम था जब थोड़े बहुत कैरेक्टर हमें जो रोस्टर से इंटरेक्ट करते हुए दिखे, बट नीना भी थी, एडी भी था, एना भी थी। बट टेकन सिक्स के बाद टेकन सेवन की स्टोरी में लिमिटेड कुछ ही कैरेक्टर्स थे जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं स्टोरी में। लेकिन टेकन एट भाई एकदम डिफरेंट लेवल इस बार लग रहा है भाई इन्होंने काफ़ी एफर्ट डाला है। साफ टेकन, जैसे कि मैंने कहा टेकन सेवन के सक्सेस की झलक साफ झलक रही है। और हाँ, एक बार कोई गेम की टीम से ही, वीडियो गेम इसकी टेकन की टीम से ही कोई कह रहा था, जब इनको मुझे एग्जैक्टली नेम और उसकी पोजीशन या फिर उसका जो ओहदा है टेकन टीम में वो याद नहीं है कि वो क्या है, बट वो कह रहा था कि जब हमें पता चला टेकन एट का स्टोरी का बजट कितना है तो हमारी आंखें फटी की फटी रह गई। तो आप समझ सकते हो कि टेकन सेवन से कितना ज़्यादा बजट होगा टेकन एट के स्टोरी मोड का, और तभी ये इतना बढ़िया बन रहा है। और तभी यार अभी तक तो मज़ा आ गया, और इतने कैरेक्टर्स इंक्लूड कर दिए इन्होंने, मैं तो खुश हो गया भाई देख के। मुझे यही चाहिए था कि ज़्यादा से ज़्यादा कैरेक्टर्स इंक्लूड हो और स्टोरी अच्छी हो। देख के लग रहा भाई स्टोरी तगड़ी होने वाली है। और ये मेरे सबसे ऊपर ये Kazuya अपने ट्रू सेल्फ में आ रहा है और डिस्ट्रक्शन करने वाला।
Strong.
और भाई ये देखो, व्हाट इज दिस, ये कौन सी फॉर्म है Kazuya की? क्या ये ट्रू डेविल फॉर्म है या फिर कुछ एक दूसरी फॉर्म अचीव कर ली है Kazuya ने? और क्या ये Kazuya है? हाँ Kazuya ही है, जिन नीचे से देख रहा था। और क्या ये Kazuya ही है? क्या पता डेविल हो, द ट्रू डेविल. और डेविल ने पूरा, और हालांकि हमें पता ही है डेविल ने पूरा इन्फ्लुएंस कर रखा है Kazuya के माइंड को, बट क्या पता इस बार पूरा Kazuya खो चुका हो कहीं पे। Kazuya is fully destroyed और नाउ इट इज़ डेविल. ये डेविल है जो ये सब कर रहा है भाई। लेकिन जो भी ये खतरनाक लग रहा है। I shall rewrite the rules of this irrational world. भाई साहब अब ये पूरा खतरनाक हो चुका है Kazuya का। ये अभी अब खुला चैलेंज कर रहा है, हाँ मैं हूँ डेविल और तुम आके मुझे मारो, ये पूरे दुनिया पे मैं रूल करूँगा, मैं नए रूल्स बनाऊंगा, मैं डिस्ट्रॉय कर दूंगा। और ये ली चाओलान और विक्टर इससे लड़ते हुए भाई क्या सोच के लड़ रहे हो तुम इससे? अभी वो एक सेकंड में मार मार डालेगा तुम्हें।
だらぬ世界のル
लीसा इस पर मिसाइल मार रही है <laughs> जिसका उसको उसने एक थप्पड़ मार के उसकी मिसाइल को साइड कर दिया है।
ー ルを俺が
और इसके बाद का सीक्वेंस है ये, ली चाओलान विक्टर उस पर अटैक करते हैं और भाई एक पंच मारा इसने यहाँ पर।
書き換えて
और ये जो सब इस पर अटैक कर रहे थे, विक्टर ये रहा, ली चाओलान ये रहा, lars और ये हॉरेंग और पीछे अलीसा, सब उड़ गए भाई। <laughs> नहीं टिक पाएंगे ये Kazuya की पावर के आगे, कहीं नहीं टिक पाएंगे। बट भाई ये जो ट्रू डेविल फॉर्म है Kazuya की, जौन सी भी फॉर्म है, Kazuya भाई बहुत भयंकर लग रहा है इसमें। और रीना है, तो रीना भी अटैक कर रही है Kazuya पे, बट यहाँ पे दिखाया नहीं उन्होंने रीना का क्या हाल हुआ।
Azucena you are on G Corp side, ये इससे पूछती है।
Bist du jetzt auf der Seite der G
तो मेरे हिसाब से <laughs> ओए इन दोनों का भी रोल है tekken 8 की स्टोरी में भाई, मतलब एक कैरेक्टर को नहीं छोड़ा उन्होंने,
Corporation?
Será una
बढ़िया यार। G Corp makes for better brand optics for my coffee.
excelente
<laughs> इस सिर्फ इसीलिए इसने G Corp का साइड दिया है यार।
publicidad para mi café. Hasta luego.
ये थोड़ा भाई फन एलिमेंट डाल दिया उन्होंने सीरियस ट्रेलर के बीच में। ये हेलीकॉप्टर और नीचे
Publicidad para mi café. Hasta luego.
ये ऑर्टिक ऑर्टिस फार्म जो था अजुसीना का स्टेज, उसकी लोकेशन लग रही है मुझे कहीं ना कहीं। और यहाँ पर ही सारा बैटल हो रहा है। नीचे मेरे हिसाब से Mishima Zaibatsu या फिर Kazuya वाली सेना है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो बीच बीच में हमें जैक सेवन भी देखने को मिल रहे हैं। ये देखो Jack seven, Jack seven, Jack seven, तो ये ऑब्वियसली Kazuya की टीम है, Kazuya की मिलिट्री
デ ビルの力。
सेना है। और
Café. Hasta luego.
ये सीन हमें प्रीवियस ट्रेलर में भी देखने को मिला था। यहाँ पर शायद लिंग शायु होगी और ये जैक सेवन यहाँ पर जो ये ट्री वाला है इसके अंदर मेरे हिसाब से कोई घर या फिर कोई जगह है जहाँ पर हम हमारे हीरोज़ वगैरह छुपे होंगे। यहाँ पर अटैक कर रहे हैं और लिंग शायु और पांडा शायद इनसे डील करेंगे।
デビルの力。
I will get my power back and when I do, अच्छा इसके मतलब एक तरीके से डेविल पावर छीन ली गई है, तो भाई मज़ा आ गया।
必ず取り戻す。そ
मतलब एक डिफरेंट अप्रोच है जिनका डेविल उन्होंने खींच लिया। अगर बोरिंग हो जाती काफ़ी स्टोरी अगर बस डेविल वर्सेस डेविल होता शुरू से ही, जिनकी स्टोरी जिनके पास डेविल पावर होती शुरू से ही, वो कुछ चैलेंजिंग नहीं होता स्टोरी में जिनके लिए, तो भाई मज़ा नहीं आता इतना। लेकिन मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी अप्रोच है, उन्होंने पूरी पावर छीन ली जिनसे, और अब वो एक एम पे है कि अपनी पावर फिर से हासिल करना। और व्हेन आई डू, और ये देखो यार पीछे Kazuya और पीछे डिस्ट्रॉयड, एकदम डिस्ट्रॉयड जगह है।
してつい
और ये वही है जो हमें पहले ट्रेलर में देखने को मिली थी, वही जगह है। और इसने इस पर लात मारी। और ये देखो यार ग्राफिक्स कितने बढ़िया लग रहे हैं, कितने बढ़िया डिटेल्ड ग्राफिक्स, कैरेक्टर्स का एक्सप्रेशन देखो आप कितने सही लग रहे हैं, ब्लैंक नहीं लग रहा बिल्कुल भी कुछ। I will kill that bastard even if I have to go down with him. अगर ये नर्क में भी जाना चाहे उसके साथ तो भी ये जाएगा, लेकिन उसको मार के रहेगा। मारना पड़ेगा यार का, मतलब जिन मारना चाहता है Kazuya को।
差し違えて でも奴を殺す。
वो लगता है यहाँ पर तो इसने बुरा हाल कर दिया मार मार के जिन का Kazuya ने। और ग्राफिक्स यार काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं, इस स्टेज का ही है ये इफेक्ट या फिर ये, ये सीजीआई है, समझ में नहीं आ रहा है, इतना तगड़े लग रहे हैं यहाँ पे graphics.
必ず ジン を
Will protect Jin till the end we have to. भाई ये तो tekken 7 से ही पता था हमें, lars को जिन चाहिए ही, अगर जिन नहीं है तो कोई नहीं रोक पाएगा Kazuya को।
守り抜く。
ओ विक्टर लड़ रहा है इससे ड्रैगन ऑफ से, तो ड्रैगन ऑफ यहाँ पे Kazuya का साथ देगा।
पॉल और लॉ लड़ रहे हैं या फिर एक्सप्लोजन हुआ? पॉल लॉ तो लड़ नहीं सकते मेरे हिसाब से, ऐसा हो ही नहीं सकता।
必 ず ジンを守 り抜く。
हाँ नहीं नहीं लड़ नहीं रहे वो, पीछे से एक्सप्लोजन हुआ, जैक सेवन उड़ता हुआ आया। नहीं किंग था वो भाई, किंग भी है स्टोरी में, मज़ा आ गया भाई।
必 ず ジンを 守り抜く。
सारे कैरेक्टर हैं यार, अब बस दिल खुश हो गया ये ट्रेलर देख के। नहीं <laughs> किंग नहीं, ये पांडा है, पांडा नहीं ये तो कुमा है। हम्म बेचारा कुमा यहाँ पे मर तो नहीं जाएगा क्योंकि, या फिर इसने इन दोनों को तो नहीं बचाया खुद मिसाइल खाकर। दिस कैन बी, हो सकता है ये। तो this is the end of Kuma मेरे हिसाब से यार। और अगर वो ऐसे मरता है तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। और ये भाई फैंग लिरॉय से लड़ता हुआ, तो मेरे हिसाब से लिरॉय तो जिन का ही साथ देगा और यहाँ पे फैंग Kazuya का साथ देने वाला है मतलब। तो G Corp वालों ने गोली मारी। स्टीव, स्टीव भी जिन का साथ देगा, स्टीव भी क्योंकि बढ़िया बंदा है यार। ओ भाई मानना पड़ेगा स्टीव के रिफ्लेक्सेस को, वो बुलेट्स को डॉज कर रहा है भाई। भाई चैंपियन तो स्टीव है यार भाई, बॉक्सिंग चैंपियन। अगर वो बुलेट्स को डॉज कर सकता है तो भाई कोई भी पंच उसके सामने क्या टिकेगा भाई, हर पंच को डॉज कर लेगा। Even of your fertile resistance, fertile resistance, sorry, enough of your futile resistance. हाँ Kazuya भाई टोटल बैड एस, बहुत हुआ कह रहा है अब तुम्हारा। विटनेस ट्रू पावर
力の差を知れ。
भाई, डिस्ट्रॉय कर दिया होगा इसने यहाँ पर सबको। ये मेरे हिसाब से सब मर जाएंगे और ये बाद में ये दोनों बचेंगे। Jin don't give up,
Believe in
तो ये सब सपोर्ट करते हुए जिन को।
yourself.
I am going to finish this.
Believe in yourself.
भाई यहाँ पर कितना सही लग रहा है, कैरेक्टर मॉडल्स हैं या फिर ये सीजीआई है, समझ में आ नहीं रहा है, बट यहाँ पर इतने कूल लग रहे हैं दोनों भाई।
Believe in yourself.
ये जिन को देखो आप, उसके फेशियल एक्सप्रेशन को देखो, और उससे तगड़ा Kazuya यहाँ भाई थूकते हुए, और भाई ऐसा लुक दे रहा है वो जिन को कि भाई आ जा भाई देख लूँगा तुझे। और दोनों ये एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो रखे वंस एंड फॉर ऑल। भाई साहब ये तो ये एक आर्ट है भाई, ये, ये सीन जो है ना, पीछे बैकग्राउंड देखो आप, दोनों खड़े हैं, ये इसका तो वॉलपेपर बन सकता है भाई।
全てを終わらせる。
भाई और ये जिन के यार ऐसा वॉलपेपर भी था कहीं पे जो मैंने देखा था, सेम इसी पोज में। और कितना सही लग रहा है एकदम, ऐसा लग रहा है जैसे सीजीआई होगा, कैरेक्टर मॉडल नहीं। अब क्या पता ये सीजीआई हो, बट लग नहीं रहा, कैरेक्टर मॉडल लग रहा है। और ये Kazuya भाई पूरे गुस्से में पंच करते हुए, कितना डिटेल्ड है यार। और जिन भी पंच करते हुए। ओ आखिरकार दोनों नो दोनों ने मारी दी एक दूसरे को पंच, डॉज नहीं किया भाई। Get ready for the final battle guys, यही है फाइनल बैटल। और ये अपनी ह्यूमन फॉर्म में लड़ रहे हैं यार, कहीं दोनों से तो डेविल चला नहीं गया, डेविल एंड तो नहीं हो गया, पर फिर क्यों लड़ेंगे ये समझ में नहीं आई मुझे। ये तो फाइनल बैटल है, इतना तो हमें पता है, बट यहाँ तक पहुँचने तक क्या क्या होगा वो देखना पड़ेगा भाई, मज़ा आएगा। और ये tekken 8 का लोगो और इसी के साथ ट्रेलर ख़त्म। सो गाइस यही था यार ट्रेलर में। अगर आपको पसंद, मतलब मेरे, मेरा रिएक्शन पसंद आया तो लाइक जरूर करना, और कुछ भी अगर मैंने मिस कर दिया हो, अगर इस ट्रेलर में मैंने कुछ भी मिस कर दिया हो तो please let me know in the comments.
必ずジ ンを守り抜く。
मैंने एक एक करके सारे सीन्स देखने की कोशिश की, बट स्टिल हो सकता है मैंने कुछ चीज़ें मिस कर दी हो इधर उधर। तो अगर, अगर मैंने कोई भी चीज़ मिस की है या फिर कुछ चीज़ आप मुझे बताना चाहते हो ट्रेलर के बारे में तो यार कमेंट कर देना। सो यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।
諦めないで。
सच बता रहा हूँ यार, मज़ा आ गया ट्रेलर देख के।
Believe in yourself.
ये ट्रेलर अगर ये पहले रिलीज़ कर देते हैं तो मज़ा आ जाता है यार।
今度こ
बहुत वेट कराया इन्होंने स्टोरी ट्रेलर के लिए।
そ 全てを終わらせる。
मेरे हिसाब से स्टोरी ट्रेलर्स इनको पहले रिलीज़ कर देना चाहिए था। कैरेक्टर ट्रेलर देख देख के मैं बोर हो गया था, क्योंकि कैरेक्टर्स ऑलरेडी, कैरेक्टर डिज़ाइन जो थे ऑलरेडी लीक हो चुके थे, और यू नो ये बार बार कैरेक्टर ट्रेलर रिलीज़ किए जा रहे थे। और मेरे लिए तो बस यार कैरेक्टर, मैं इतने डेप्थ में, मैं बस जिन और Kazuya कोई Mishima से खेलता हूँ तो इतना मुझे डेप्थ किसी कैरेक्टर की है नहीं कि मैं उनके हर एक मूव का देख सकूँ, एनालाइज कर सकूँ। बट कैरेक्टर ट्रेलर में सिर्फ रेज आर्ट और थोड़ा बहुत कैरेक्टर इंटरेक्शन ये सब देखने में मज़ा आता था मुझे। बट मैंने टेकन की शुरुआती मैं फ़ैन इसीलिए हुआ था क्योंकि मुझे इसको स्टोरी पसंद थी। हालांकि टेकन की स्टोरी इतनी बढ़िया नहीं रही है, लेकिन एटलीस्ट टेकन 5 तक काफ़ी अच्छी थी। But at least at the last Tekken 8 का ऑफिशियल ट्रेलर रिलीज़ हो ही गया, और भाई ये देख के काफ़ी मज़ा आया। और tekken 8 की स्टोरी के लिए अब जो होप थी, जो एक्सपेक्टेशन थी, वो भाई और बढ़ गई है। मज़ा आ गया है ट्रेलर देख के। सो गाइस यार थैंक्स फॉर वॉचिंग, बस इतना ही कहूँगा।
母さん、俺はまた守れないのか。
もろもろのまがこと罪汚れ、清めましょう。